Hello everyone, happy Janmashtami to all of you.
Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे सारे फ्रेंड्स कैसे हो? एकदम मजे में ना? आशा करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ हों और अपने अपने घरों में सुरक्षित हों। आज कृष्ण जन्माष्टमी है, हर घर में कृष्ण जी का जन्म होने वाला है और हमारे घर में भी वही तैयारियां चल रही हैं। आज का जो हमारा स्पेशल ब्लॉग है वो कृष्ण जन्माष्टमी के लिए है। कल मैंने कुछ तैयारी कर रखी थी, वो आपके साथ शेयर की थी और बाकी की सारी तैयारियां आज हैं। तो आज Kanha ka Bhog हमारा स्पेशल ब्लॉग है। तो जितना भी मैंने कान्हा के भोग के लिए थाली में लगाने के लिए जो जो बनाया है वही सब आपके साथ रेसिपीज शेयर करने वाली हूँ। I hope कि आप सभी को ये रेसिपी जरूर पसंद आएंगी। आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए देखते हैं हमारा आज का ब्लॉग।
वैसे देखा जाए तो आजकल हर त्यौहार दो दिन होने लग गए हैं, जैसा कि हमने आज कृष्ण जन्माष्टमी करी और कुछ लोग कल करने वाले हैं, तो मतलब दो दिन के त्यौहार हो गए हैं आजकल। और क्योंकि आज कृष्ण जन्माष्टमी थी तो जैसा कि डेली रंगोली बनाती हूँ मैं, वार वाली रंगोली तुलसी जी के पास में दरवाजे पर, तो वो एक छोटी सी रंगोली सुबह बनाई थी बुधवार वाली, इस तरीके से गो पदम और लक्ष्मी पदम। और दीपक तो रात में जलाऊंगी मैं। और शाम के समय से हम लोगों ने शूटिंग शुरू करी। शुभी ने आज अपने बालों में ये हेयर स्टाइल बनाई, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ा क्यूट लग रहा है। मतलब पोनी तो हमेशा बनाती है वो, तो आज उसने इस तरीके से बनाया, बड़ा सुंदर लग रहा था। बालों से ही पूरा टाई करना। और साढ़े छः बज रहे हैं करीब इस टाइम, दस मिनट हमारी घड़ियाँ आगे रहती हैं, हम तब भी दिमाग में वही रखते हैं कि हाँ यही टाइम है, हमें मालूम होता है, फिर भी आदत सी हो गई है हमको। और ये वाला जो हमारा हॉल में एक यहाँ पर पत्थर है जहाँ पर मैं रंगोली बनाया करती हूँ कभी-कभी, तो ये श्री कृष्ण जन्माष्टमी लिखा है और एक छोटा सा बूटा बनाया है। और मंदिर की, पूरे मंदिर की सफाई मैंने कल करके रखी हुई थी और सारा मंदिर पूरा साफ किया हुआ था। सुबह जैसे रेगुलर पूजा होती है वैसे ही पूजा भी हुई। और चूँकि जन्माष्टमी के लिए अलग से सिंहासन रखना था कान्हा जी के लिए, तो ये मेरा एक छोटा सा है स्टील वाला, इसे हम लोग कहीं पर भी ऐसे शिफ्ट कर लेते हैं। बाकी तो मेरा मेन मंदिर देखा ही है आपने, तो उसमें सारे भगवान रहते हैं। अब चूँकि भोग लगाना है तो आसपास सारा प्रसाद रखना, उतनी जगह मंदिर के पास नहीं होती है।
अब मैं शुरू कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने फ्रिज से निकाला था वो जो कल मैंने मलाई से घी बनाया था, हाफ प्रोसेस आपके साथ शेयर किया था। तो ये है बर्तन जिसमें मैंने गरम करके पानी भर के रखा था। आपने कल का वीडियो देखा होगा, नहीं देखा तो आज मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगी, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। ये देखिए पूरा जम गया है, ऊपर पूरा जो घी है वो पूरा ऊपर जमा हुआ है और नीचे में ये पूरा पानी पानी है। तो ऊपर का पूरा बटर हमने निकाला है। और एक बात कि पिछली बार जब मैंने घी बनाया था, मैं अक्सर वो ब्लैक वाली कढ़ाई में घी बनाती हूँ, तो लास्ट टाइम एक व्यूवर हैं, उन्होंने मुझे सजेशन दिया कि आप पीतल की कढ़ाई में घी क्यों नहीं बनाते हैं। कहने लगी कि आयुर्वेद के हिसाब से पीतल के बर्तन में घी बनाना बहुत अच्छा होता है। और ये गिलट की कढ़ाई है जिसमें पीतल, तांबा, लोहा मिक्स है, ये मिक्स धातु की कढ़ाई है, तो आप उसमें ही घी बनाया करो। तो मैंने कहा ठीक है, नेक्स्ट टाइम मैं ऐसे ही बनाऊंगी। तो इसलिए मैंने आज इस कढ़ाई को रखा घी बनाने के लिए। और मैंने देखा कि इसमें घी बनाने के बाद कलर भी बहुत सुंदर सा आया, अलग सा आया है, एक अलग सा कलर, भले वो वाइट नहीं दिख रहा है पर अच्छा सा कलर आता है, वो ऐसा वाला आया है। और बाहर अचानक से देखो तो ऐसी तेज़ सी बारिश शुरू हो गई है और ये सिर्फ पाँच मिनट के लिए हुई थी <laughs> बस ऐसे हुई और हम तो बड़े खुश हो गए। हमने सोचा आज कान्हा जी का जन्मदिन है तो ऐसे ज़ोरदार बारिश होगी, जैसा हम लोगों ने आज तक टीवी सीरियल वगैरह में देखा है, मूवीज़ में देखा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पता नहीं कितने साल हो गए कि जन्माष्टमी के दिन हमने ज़ोरदार बारिश देखी हो। हम सोचते वही हैं कि शायद आज हो जाएगा झमी झम, लेकिन कोई झमी झम नहीं होता, रिमझिम रिमझिम होके शांत हो जाता है। और किचन में मैं काम कर रही हूँ, बाहर देख रही हूँ तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है पानी को। और ये जो अभी मैंने घी गरम करने के लिए रखा, उसके बाद जो पानी है एक बर्तन में वो है और दूसरे बर्तन में जो कल मैंने मलाई फेंटी थी उसके बाद पानी है। ये थोड़े से बर्तन मैंने शाम को धुले थे जो मुझे अभी पूजा में इस्तेमाल होने हैं, क्योंकि कल यूज़ हुए थे वो बर्तन। तो वही होते हैं ना कुछ बर्तन, जैसे कि अब जूठे कहला जाते हैं, आरती की थाली, आरती वगैरह, घंटी वंटी सब मैंने धुल के रखी है शाम की पूजा के लिए। और दो टमाटर और दो तीन हरी मिर्ची का मैं पेस्ट बना रही हूँ, क्योंकि मुझे बनाना है मटर पनीर की सब्ज़ी, वो भी बिना प्याज लहसुन वाली, भोग प्रसाद के लिए। तो टमाटर तो बहुत ज़रूरी हैं। इस बार टमाटर बड़े पीले पीले से थे और मैंने फ्रिज में रखे थे हमेशा की तरह। तो मेरी एक व्यूवर है, उन्होंने कल मुझे बताया कि यदि पीले टमाटर हों तो आप बाहर रखेंगे तो वो पक जाते हैं, और बहुत सही टिप दी थी उन्होंने। अब आगे से मैं ध्यान रखूँगी, क्योंकि वो पीले पीले टमाटर की ग्रेवी अच्छी नहीं बनती है। और ये पनीर मोल्ड जिसमें पनीर मैंने सेट करके रखा था, आपके साथ शेयर भी किया था, क्योंकि आज मुझे बनाना था मटर पनीर, इसलिए मैंने कल इसका यूज़ नहीं किया। और अब इसमें सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगी, पनीर तो मैं हमेशा बनाती हूँ नेट में रख करके, इसमें ना शेप बड़ा परफेक्ट आता है, ऐसे फैला फैला सा नहीं है, इक्वल इवन जो इसका शेप है।
एक जैसा फ्लैट है। और कई बार मैं जब नेट में रखती हूँ तो आपने देखा है वो पूरा ऐसे टेढ़ा मेढ़ा फ्लैट हो जाता है। बस ये चीज़ मुझे अच्छी लगी, बाकी इतना कुछ ज़रूरी नहीं है, आप बारीक कपड़े में नेट में भी पनीर बांध सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने इस तरीके से शेप कट की हैं पनीर के, छोटे बड़े कैसे भी आकार आप दे सकते हैं, स्क्वायर काट सकते हैं या फिर इस तरीके से काट सकते हैं ईंट के आकार का। और बस अब ये मैं आज मैं गैस चेंज करने वाली थी, जैसा कि आप सभी ने बोला कि मैं पहले जैसा कर लूँ। आज मैंने ख़ास रीज़न की वजह से गैस को शिफ्ट नहीं किया, क्योंकि जहाँ गैस रखती थी मैं इस साइड, यानी कि ये वेस्ट साइड था, ईस्ट हमारा गेट है, वेस्ट ये, क्योंकि मंदिर में ज़्यादा जगह है नहीं जहाँ पे देवघर रखा हुआ है हमारा, तो यहाँ पर ज़्यादा जगह मिल जाएगी और हम पूरा भोग प्रसाद भी रख सकेंगे। अब कढ़ाई में तेल डाल करके गरम करेंगे और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तो ये जो पनीर क्यूब्स हैं इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। मैं अक्सर हमेशा देखा होगा अपने रेसिपीज़ में मैं कच्चा पनीर ही यूज़ करती हूँ। एक दो बार से कुछ व्यूवर्स कहते हैं कि कभी फ्राई करके भी बताएं, मतलब उनको फ्राई पसंद है उनकी फैमिली में, तो फिर फ्राई करके किस तरीके से पनीर का यूज़ करें। तो इस तरीके से आप हल्का सा फ्राई कर सकते हैं कढ़ाई में। और यहाँ पर जो मैंने घी गरम करने रखा था उसे मैं बीच-बीच में हिलाती जा रही हूँ। ये देखिए पूरा जो मक्खन था वो पूरा पिघल गया है और दूध बॉयल हुआ तो मैंने उसमें प्लेट ढक दी है। और दूसरी बात मैं बताना चाहती हूँ, इस तरीके से जो दो दिन का प्रोसेस किया घी बनाने में, इससे गैस कम खर्च होती है और जो मतलब ब्राउन पार्ट्स हैं वो कम निकलता है। और ये मैंने फ्राई कर लिया है पनीर, इनको दूसरे बर्तन में निकाल के रख ली है। और इस तरीके से ये देखो बर्तन में पूरा घी गर्म हो गया है। मक्खन बहुत जल्दी पिघलता है और पिघलने के बाद तुरंत घी तैयार हो जाता है। अगर वो पानी वाला पोर्शन रहता है तो उसको पकाने में काफ़ी टाइम लगता है। और अब मैंने गैस बंद कर दी है, कढ़ाई गर्म है, इसे रखे रहने दूंगी। और इसमें मैंने डाला है इलायची पाउडर थोड़ा सा, इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। घी में किसी भी तरह की कोई स्मेल नहीं रहेगी। और ये देखिए घी हमारा तैयार हो गया है, खूब अच्छे से पक भी गया है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब जिस कढ़ाई में हमने पनीर फ्राई किया था उसी कढ़ाई में थोड़ा सा आप तेल डाल सकते हैं। और तेल गरम होते ही जीरा, लौंग, काली मिर्ची डाली है। एक टुकड़ा हमने दालचीनी का डाला है और एक तेज पत्ता भी डाला है। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाली है एक चम्मच।
अदरक डाला है कद्दूकस किया हुआ, एक हरी इलायची भी डाली है और सबको डाल करके भून लेंगे। यहाँ पर हमने काश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है आज, जिससे कलर अच्छा सा आए। टमाटर तो हमारे वैसे ही सफ़ेद सफ़ेद से नज़र आ रहे थे। और बस एक चम्मच कसूरी मेथी डाल, वो काश्मीरी लाल मिर्च डाल करके टमाटर भून लिया है। फिर हल्दी पाउडर डाला है आधा चम्मच और एक चम्मच करीब धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच गरम मसाला भी डाला है। अब हमने लाल मिर्ची का यूज़ नहीं किया है, थोड़ा सा हरा धनिया भी डाला है। हमने काश्मीरी लाल मिर्च डाली थी और हरी मिर्ची भी डाली है, इसलिए अब हमने लाल मिर्ची का यूज़ नहीं किया। अब सबको डाल करके भून लिया है, नमक भी डाल दिया है और ये हाफ कप देख रहे हैं फ्रोज़न मटर है, इन्हें पानी से धुल करके डाला है और इनको भी डाल करके मिक्स कर लेंगे। मसाले भी भुन जाएंगे और जो मटर है वो भी हमारी हल्की सी पक जाएगी। इसे ढक देंगे, नमक डला हुआ है तो सारी चीज़ें जल्दी से पक जाती हैं। फिर खोल कर देखेंगे दो तीन मिनट में ही और ये देखो तेल ऊपर ऊपर आने लगता है और मसाला थिक हो जाता है और मटर भी अच्छे से पक गए हैं, मसाला खूब अच्छे से भुन गया है। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसमें हमने एक बड़ा चम्मच भर के फ्रेश क्रीम डाली है, इससे जो ग्रेवी है उसका टेक्सचर और टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और ये देखिए एक चम्मच चीनी डाली है। चीनी डालने से जो ग्रेवी होती है उसका कलर बहुत सुंदर आता है, रेड रेड सा कलर आता है। आप कभी भी नोटिस करेंगे एक चम्मच चीनी से सब्जी में मिठास तो नहीं आती है, लेकिन कलर बहुत सुंदर हो जाता है। इसे अच्छे से भूनने देंगे। मलाई भी पूरी पक गई है और यहाँ पर ये देखो तेल अलग हो जाता है। अब हमने फ्राई किए हुए पनीर के पीसेस डाले हैं, इन्हें भी डाल करके हल्का सा भून लेंगे, जिससे मसाले की कोटिंग हो जाएगी पनीर में। और इसके बाद जितना ज़रूरत है उतना पानी डालें। बस अब पानी डाल करके भी इसको कुछ मिनट के लिए ढक देंगे और इसे पकने देंगे। आंच को धीमी कर लेंगे जिससे मसाला अच्छे से खौलता रहेगा, पकेगा। अब हमने गेहूं का आटा निकाला है और ये है उड़द की दाल का मसाला। हमने Bedami Puri Recipe शेयर की थी आपके साथ। जो पीठी हमने स्टफ़ करी थी वैसी ही पीठी बना करके आप गेहूं के आटे में मिक्स करके नमक डालेंगे और दो चम्मच तेल डालेंगे। जैसे दो कटोरी गेहूं का आटा है, इसमें आप एक कटोरी वो उड़द की दाल की पीठी मसाले वाली डालेंगे। इसमें सारे मसाले मिक्स हैं तो आपको अलग से कोई मसाला नहीं डालना है। जैसे अदरक है, हींग है, जीरा है, सौंफ है, कसूरी मेथी है, उड़द की दाल है, भुनी हुई है पूरी अच्छे से, तो ये बन जाती हैं कचौरियाँ। उड़द की दाल की कचौरी दो तरीके से बनती हैं, एक तो स्टफ करके बनती हैं जैसा कि मैंने बताया है बेडमी पूरी में, और दूसरा कचौरी ये बनती हैं। यूपी में बहुत ही ख़ास बनती हैं, मतलब शादी बारातों में भी आप देखेंगे प्लेन पूरी रहेंगी और मसालेदार पूरियाँ रहेंगी। जो मसालेदार पूरियाँ होती हैं उनमें उड़द की दाल मिक्स होती है और इसीलिए उनको कचौरी कहते हैं। तो ये उड़द दाल मिक्स कचौरी हैं। गेहूं का आटा ज़्यादा है, एक कटोरी उड़द की दाल है और यहाँ पर तीन कटोरी के करीब गेहूँ। अब कचौरियों का आटा तैयार है और यहाँ पर अब मैंने सब्जी खोल कर देखी है। अगर आपको कचौरी का जो मसाला मैंने अभी मिक्स किया आटे में वो उसकी रेसिपी देखनी है तो आप बेडमी पूरी वाला वीडियो देखिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ चेक कर लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत सारी रेसिपीज़ एक ही साथ देने से फिर सारा मिक्स हो जाता है और बहुत लेंदी हो जाता है वीडियो। यहाँ पर हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाला है मैंने सब्जी में। सब्जी हमारी पक गई है, बस इसी तरीके की मीडियम थिक ग्रेवी चाहिए थी। प्याज लहसुन के बिना जब भी सब्जी बनाएं तो या तो टमाटर प्यूरी ज़रूरी है और या फिर आप इसमें बेसन भुना हुआ डालें जिससे ग्रेवी में थिकनेस आए। अब ये सब्जी बन गई है और मैंने तुलसी पत्ता डाला है। आज पता है क्या हुआ, जितनी बार मैं भोग बना रही थी, जैसे कल मैंने बनाई थी धनिया की पंजीरी, उसमें भी मैंने डाला था तुलसी पत्ता, अभी भी मैंने सब्जी में डाला। और अब मैंने डोंगे में निकाला है दही। हम लोग बना रहे हैं panchamrit, जो कि आज की पूजा का मेन प्रसाद है, हमारी फैमिली में यही मेन प्रसाद मानते हैं। दही लेंगे दो कटोरी जितना और उसमें चीनी डालेंगे, मतलब दही के हिसाब से, और शहद डालेंगे एक बड़ा चम्मच और एक चम्मच डालेंगे घी। panchamrit में घी, शहद, चीनी, दही और दूध, ये पांच चीज़ें एकदम मस्ट है, कंपलसरी। आप चाहे मेवे ना डालो, लेकिन ये पांच तत्व ज़रूर डालना है, दूध, दही, शहद, चीनी और घी। और ये हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, किशमिश, मखाने, कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल, चिरौंजी और ये है खजूर, पिंड खजूर। तो उनको मैंने नाइफ से छोटा-छोटा काट लिया है, बीज निकाल लिया है। मैंने पांच ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, पांच मेवे, तो सब डाल देंगे। मखाने को भी दो दो तीन तीन टुकड़े किए हैं चाकू से। मखाने तो गोल गोल बड़े बड़े आते हैं और ये जो पिंड खजूर है इनको भी छोटा छोटा काटा है। पिंड खजूर की जगह आप छुहारा डाल सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा हार्ड होता है, पिंड खजूर सॉफ्ट होता है, इसलिए हमने वही यूज़ कर लिया। ड्राई फ्रूट्स कम ज़्यादा या मतलब डालो ना डालो सब कुछ हो सकता है, बस वो सारी चीज़ें चाहिए panchamrit में। और इसमें भी हमने डाला तुलसी पत्ता। अब तुलसी पत्ता से रिलेट मैं एक बात बताना चाहती हूँ। कल मैंने एक कमेंट पढ़ा जब मैंने वो धनिया की पंजीरी में डाल दिया था ना तुलसी पत्ता, तो एक वीवर है उन्होंने बताया और बहुत अच्छी बात बताई कि भोग प्रसाद जिस समय लगाते हैं उसी समय तुलसी पत्ता डालना चाहिए। मैं तो सब में डालती चली जा रही थी। बहुत छोटी-छोटी बातें होती हैं जो हम लोग को नहीं पता होती हैं। Thank you, अब आगे से मैं ध्यान रखूँगी। अब ये घी ठंडा हो गया था तो मैंने उसको छन्नी से छान करके डोंगे में निकाला। आप देखो कलर थोड़ा अलग सा लग रहा है ना घी का। और घी को मैं वापस घी ये बड़े डब्बे में डाल रही हूँ जिसमें मैं डाल के रखती हूँ। शायद इस बर्तन में गर्म करने की वजह से ये कलर आया है, लाल लाल सा कलर। और अब खा के देखेंगे कि कैसा इसका स्वाद है। बाकी तो सेम प्रोसेस है, कुछ अलग नहीं किया मैंने, सिर्फ बर्तन ही चेंज किया। अब इसे रख देंगे।
और अब जब सारा काम होने को हो गया तो अब मैंने क्या किया, वो जो मैंने अभी घी बनाया तो उस बर्तन में पानी था और कल वाला पानी जो था मलाई वाला, तो बहुत बार व्यूवर्स मुझको अक्सर बोलते हैं कि जो ताक निकलता है उसे अगर आप गर्म करें तो इससे भी पनीर बन सकता है। मैंने कभी नहीं बनाया, कभी नहीं। जो भी ताक निकलता है या तो मैंने कढ़ी बनाई है या इडली वगैरह में यूज़ कर लिया है, लेकिन आज फर्स्ट टाइम इतनी बार लोग बोल चुके हैं कॉन्फिडेंस के साथ, तो मैंने सोचा चलो ट्राई करते हैं। तो मैंने उसे गर्म करने रखा है, तब तक मैंने सारे बर्तन भी धुल डाले हैं। और यहाँ पर वो पूरा दो बर्तन में जो पानी था ना, आज वाला और कल वाला, उसे गर्म करने रखा है। तब मैंने नोटिस किया कि फटा-फटा सा पार्ट ऊपर आया, जिस तरीके से दूध फटता है फाड़ने में ऐसा होता है, तो वही चीज़ हो रही थी। और जब ये गर्म हुआ उसके बाद इसको और अच्छे से फाड़ने के लिए विनेगर का यूज़ करना है, तब ये पूरा अच्छे से फट जाएगा और इसका पनीर निकलेगा। तो मैं ट्राई कर रही हूँ आज पहली बार कि ये भी करके देख लेते हैं, इतना कुछ करके देखा है। और जिन्होंने ये बताया ना कि तुलसी पत्ता के लिए, बहुत सही बात है। उन्होंने कहा कि जब भी मंदिर में भोग प्रसाद लगता है उसी समय वो लोग डालते हैं तुलसी पत्ता, पहले से नहीं डालते हैं। सही बात है। हम लोग बालाजी मंदिर में जाते हैं, अग्रवाल समाज में हमारे यहाँ कृष्ण जन्म वहीं होता है, वहीं झूला लगाते हैं। अब इस साल नहीं होगा कोरोना की वजह से, वहाँ उसी समय पंडित जी लगाते हैं भोग के समय में तुलसी पत्र। और ये अब हमने दूध में डाल दिया है विनेगर, तो हमने दो चम्मच विनेगर और तीन चम्मच करीब पानी मिक्स करके दूध में डाला। जब वो फट गया तो इसे इस तरीके से छाना। वो इतना बड़ा बर्तन था ना तो थोड़ा छानने में तामझाम करने पड़े, इसलिए वो मैंने ऐसे बताया आपको। वो पूरा मैंने वही छाना है, वाइट पार्ट जितना भी था, और उसको इस तरीके से पनीर मेकर में डाल करके रख दिया है। अब जब मैं इसके कल पीसेस कट करूँगी तब मैं ज़रूर दिखाऊँगी कि इनके हाल चाल क्या हैं और उनका स्वाद कैसा है। और यहाँ पर सारे बर्तन मैंने धुल दिए हैं, कढ़ाई भी धुल दी है जिससे अभी मैंने घी पलटा, और घी ठंडा होने के बाद ही अलमारी में रखा था, ठंडा भी हो गया था, और दूध का बर्तन भी साफ़ कर दिया है। तो इस तरीके से एक एक काम मतलब ऐसे ख़त्म होते हैं, फिर शुरू होता है पूजा की तैयारी। सब्जी जो अभी बनानी थी वो बनाई मैंने, और दोपहर में जो बनाया था मतलब वो बना के अलग से रखा था भोग के लिए। तो हमने यहाँ पर जो मैं बोल रही थी जगह मैंने बनाई है कान्हा जी के जन्म के लिए, यहाँ पर पूजा के लिए मैंने बनाया है। सिंहासन यहाँ रखा है, धनिया की पंजीरी जो कल बनाई थी और वो यहीं पे रखी है। वो नारियल के लड्डू हैं और बेसन वाले लड्डू हैं, चने की दाल वाले, गुलाब जामुन मैंने बना के रखे थे। और ये है पनीर की सब्जी निकाली है, थाली लगा रही हूँ मैं भोग के लिए, और खीरा रखा हुआ है।
सब में मैंने तुलसी पत्ता रखा, लेकिन ये सब मुझे तब पता नहीं था तुलसी पत्ते वाली बात। और अभी मैंने Panchamrit निकाला है। काकोड़े की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा ख़ास मानी जाती है, जन्माष्टमी में ज़रूर बनाई जाती है, भोग प्रसाद के लिए तो खासकर बनाई जाती है। खीरा है, काकोड़े की सब्ज़ी है, के और केले का भी बनता है, खीर भी बनती है और उसका वो भी बनता है कस्टर्ड जैसा, रायता जैसा वो भी बनता है केले का। मतलब कुछ चीज़ें हैं जो कृष्ण जन्माष्टमी बनती हैं। नारियल पाक बनता है तो हमने नारियल के लड्डू प्रसाद में चढ़ाए हैं। और ये बना रही हूँ मैं गर्मा गर्म Urad Dal Kachori. और अब मैं अगले बार से याद रखूँगी, जिस समय थाली लगाते हैं उसी समय ही तुलसी पत्ता डालते हैं। मैं तो हर चीज़ बना करके डालती जा रही थी, जिससे मतलब ये भोग का है, प्रसाद के लिए है। तो कुछ चीज़ें होती हैं जो हम एक दूसरे को बताते हैं और एक दूसरे से सीखते हैं। मुझे ये चीज़ यूट्यूब में बहुत अच्छी लगी कि हम अपने आइडियाज़, अपने टिप्स आपके साथ शेयर करते हैं तो आप हमें भी बताते हैं। धनिया की पंजीरी बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, मोदक हैं, लड्डू हैं, गुलाब जामुन हैं और खीर दोपहर में बना के रखी थी मैंने। खीर की रेसिपी कितनी बार शेयर करती रहती हूँ, इसलिए मैंने नहीं शेयर किया। तो एक कटोरी में खीर है और खीरा है, Panchamrit है, मटर पनीर की सब्जी है। पूरा खाना सात्विक भोजन है, बिना प्याज लहसुन का खाना है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और हमने यहाँ पर इसलिए रखा क्योंकि मंदिर में इतनी जगह नहीं है। दो थाल लगाए थे हमने, एक थाल मंदिर में हमारे जो महाराज हैं उनकी भोग के लिए था और एक यहाँ कान्हा जी के भोग के लिए। तो दो थाल लगा करके वहाँ पर प्रसाद दिखाया हमने मंदिर में, जैसे हम लोग करते हैं। हमारे केंद्र में तो सब ढक के ही रखते हैं प्रसाद वगैरह, खोलते ही नहीं है। जो थाली मतलब केंद्र महाराज की लगती है वो हमारी अलग थाली है और उसमें ढक कर के रखते हैं। तो वो मैंने कभी शायद शूटिंग में नहीं रखी थाली, इसलिए किसी को पता ही नहीं चलता कि जो खाना बनता है उसके बाद एक थाली भी लगती है। और यहाँ पर एक थाली रखी मैंने कान्हा जी के लिए, इसलिए जो मेरा छोटा सा सिंहासन है इसको मैं इसी तरह यूज़ करती हूँ कि कभी ऐसी पूजा करनी होती है ना कि उसे रख लो और अब वहीं पर अपना कर लो पूजा। और डायरेक्शन भी देखना था हमें, जैसे जहाँ वो रेड वॉल दिख रही है टीवी, इसके नीचे चौकी रखी है, वहाँ बच्चे कह रहे थे कान्हा जी के लिए रखने को, जहाँ रंगोली बनाई, पर वो डायरेक्शन सही नहीं था, मुझे ईस्ट और वेस्ट ही चाहिए था, इसलिए मैंने फिर ऐसे ही कर लिया। जगह खाली भी थी तो बस इस तरीके से हो गया। और सबको प्रसाद फिर सबको प्रसाद कल मतलब भिजवाऊंगी मैं बच्चों के हाथों, इसलिए अभी सारे के डब्बे ऐसे ढक करके रखे मैंने बगल में ही। और दिया यहाँ पर जलता रहेगा और एक दीपक तो हमारा मंदिर में जलता है, एक तुलसी जी के बाहर जलता है। और कृष्ण जी का जन्म हम लोग नहीं करते हैं, मेरी सास करती हैं, हम लोग सिर्फ पूजा करते हैं। मैंने अभी तक कोई भी ऐसे त्यौहार अलग से अपने घर में यहाँ शुरू नहीं किए, क्योंकि हमारा मानना है घर तो एक ही है, वहाँ होती है पूजा, बस हम लोग इसी तरीके से शॉर्टकट में ही कर लेते हैं पूजा। Thank you.